तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आप अपने फ़ोन में कॉल ऑफ ड्यूटी नामक एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर रहे हो, जो कि एक गेमिंग एप्लीकेशन है, काफ़ी लंबे समय से करते आ रहे हो, लेकिन अभी ये एप्लीकेशन आपके फ़ोन में प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है, कोई टेक्निकल इशू आ रहा है, कोई टेक्निकल ग्लिच आ रहा है, तो प्रॉपर वे में आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आपको सॉल्व करना है इस प्रॉब्लम ग्लिच को। तो सिंपल में कह सकते हैं मेरे दोस्त कि ये कोई टेक्निकल वाला इशू ज़्यादा टाइम के लिए नहीं रहता है, कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम वाला नहीं होता है। इसको बहुत से लोग नहीं समझ पाते, नहीं जान पाते हैं कि आखिरकार ये इशू आता क्यों है। तो आज की वीडियो में आपको वही बताने वाला हूं कि आखिरकार ये इशू आता क्यों है और इसको कैसे सॉल्व करना है बहुत आसान तरीके से। वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है यार कि आप लोग चुपके से वीडियो देख लेते हो किंतु चैनल को सपोर्ट नहीं कर रहे हो, सपोर्ट कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है। चलिए शुरू करते हैं।
जैसा कि आप देख पा रहे हो कि मैं अपनी मोबाइल स्क्रीन पर आ चुका हूं। मेरे दोस्त, अगर आप अपने फ़ोन में कॉल ऑफ ड्यूटी एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते हो, जो कि गेमिंग एप्लीकेशन है, अगर आप काफ़ी लंबे समय से इस एप्लीकेशन को इस्तेमाल करते आ रहे हो, तो हो क्या रहा है कि अब ये एप्लीकेशन आपके फ़ोन में प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है। नहीं कह सकते हो कोई टेक्निकल इशू है, कोई टेक्निकल ग्लिच आ रहा है, कोई एरर आ रहा है। अब जब भी इस एप्लीकेशन को ओपन करते हो तो ये एप्लीकेशन आपके फ़ोन में प्रॉपर ओपन नहीं हो रहा है। तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेना है। सबसे पहले आपको करना क्या है मेरे दोस्त, आपको इस एप्लीकेशन पर टैप कर लेना है। जैसे आप इस एप्लीकेशन पर टैप करोगे तो आपके सामने यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे। पहला मिलेगा ऐप इन्फॉर्मेशन, दूसरा मिलेगा अनइंस्टॉल, तीसरा मिलेगा शेयर। तो सिंपल है, मैं आपको यहाँ पे ऐप इन्फॉर्मेशन क्या कर देना है मेरे दोस्त, टैप कर देना। जैसे ही आप यहाँ टैप करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होकर आ जाएगा। दोस्त, मैं आपको एक बात पहले बता देता हूँ कि जब भी हम किसी भी एप्लीकेशन को लगातार इस्तेमाल करते रहते हैं तो जो उस एप्लीकेशन की जो स्टोरेज होती है वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बढ़ जाती है। जिससे होता क्या है कि कभी कभार हमारी जो डिवाइस है, जो हमारा फ़ोन है, हैंग करने लगता है और उस पर्टिकुलर एप्लीकेशन को प्रॉपर ऑपरेट नहीं कर पाता है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, इस स्टोरेज को आपको क्या करना है, टैप करना है। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे आपको दो मेमोरी शो होंगी और यहाँ पे लिखा हुआ है क्लियर कैच क्लियर डाटा। आपको क्या करना है मेरे दोस्त, यहाँ पे क्लियर कैच और क्लियर डाटा क्या कर देना है, टैप कर देना है। जैसे आप यहाँ पे टैप करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होकर आ जाएगा। सिंपल है में आप क्या करना है, आपको बैक आ जाना है और बैक आने के बाद मेरे दोस्त क्या करना है, आपको आपके प्ले स्टोर पर चले जाना है और यहाँ पे सर्च कर लेना है call of duty. Call of duty आपको सिंपली सर्च कर लेना है। तो आप देख पा रहे हैं कि मुझे अपडेट का ऑप्शन आ रहा है। अगर आपको अपडेट का ऑप्शन आ रहा है तो अपडेट कर लीजिए, अगर अपडेट का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं मेरे दोस्त, आपको अपडेट करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। आप सिंपल इसको ओपन कर लीजिए। अब ये एप्लीकेशन आपके फ़ोन में प्रॉपर वर्क करने वाला है। तो सिंपल है, मैं आज की वीडियो में इतना ही। मैं आशा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। Thank you so much.